जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, हरतालिका तीज का व्रत हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। इस व्रत को सौभाग्यवती स्त्रियां रखती हैं अपने अखंड सौभाग्य और सुखी दाम्पत्य जीवन के लिए। पति की आयु लंबी हो, पति को जीवन में सफलता, सुख समृद्धि की प्राप्ति हो, इस कामना से, और दाम्पत्य जीवन बहुत मधुर हो, पति पत्नी के रिश्ते बहुत अच्छे हों, पति पत्नी में प्रेम सदा बना रहे, इस कामना से ये व्रत रखा जाता है। इस व्रत को कुमारी कन्याएं भी रखती हैं। कुमारी कन्याएं हरतालिका तीज का व्रत रखती हैं सुयोग्य वर की प्राप्ति के लिए, मन चाहे जीवन साथी की प्राप्ति के लिए और आगे चलकर उनका वैवाहिक जीवन बहुत सुखमय हो, इस कामना से। तो ये व्रत रखा जाता है भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को, और इस व्रत को निर्जल रहा जाता है। मतलब निर्जल मतलब 24 घंटे निर्जल रहने का ये व्रत है। सबसे कठिन व्रत जो होते हैं उन व्रतों में से एक व्रत हरतालिका तीज का व्रत माना जाता है, क्योंकि इसमें 24 घंटे तक निर्जल रहा जाता है। जैसे कि हम करवा चौथ का व्रत करते हैं तो उसमें शाम के समय यानी कि रात्रि में चंद्रमा के दर्शन करके अर्घ्य देकर और उस समय व्रत खोल लिया जाता है, हम अन्न या जल ग्रहण कर लेते हैं। लेकिन हरतालिका तीज में ये व्रत पूरे सूर्योदय से लेकर अगले सूर्योदय तक होता है। जैसे आज हम सूर्योदय से पहले जल ग्रहण करेंगे तो अगले दिन सूर्योदय के बाद ही स्नान इत्यादि करने के बाद, पूजा करने के बाद तब जाकर आप जल ग्रहण कर सकते हैं। तो बहुत ही कठिन व्रत होता है, लेकिन इस व्रत को सौभाग्यवती स्त्रियां रखती हैं अपने अखंड सौभाग्य के लिए। इस कठिन व्रत के नियम को भी वो पालन करती हैं ताकि पति की आयु लंबी हो और हमारा जो दाम्पत्य जीवन हो बहुत ही सुखमय हो। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि इस बार की जो साल 2021 है इसमें हरतालिका तीज का व्रत हमें कब करना है, तिथि कब प्रारंभ होगी, कब समाप्त होगी और पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा, सरगी किस समय खानी चाहिए, पारण किस समय करना है, क्या हम इस व्रत में पानी पी सकते हैं और अगर पी सकते हैं तो हमें कब पीना चाहिए। ये सभी बातें मैं आज आपसे इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस तरह की सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है और व्रत हमें कब करना है। भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि का प्रारंभ हो रहा है 8 सितंबर को, दिन बुधवार है, देर रात दो बजकर तैंतीस मिनट पर और समाप्त हो जाएगी 9 सितंबर को रात्रि बारह बजकर अठारह मिनट पर। तो व्रत हमें कब करना है? व्रत हमें करना है 9 सितंबर को, दिन गुरुवार है।
और क्योंकि आज हमें उदया तिथि प्राप्त हो रही है और रात्रि में 12 बजे के बाद तक हमें तृतीया तिथि भी प्राप्त हो रही है, तो पूरी तरह से ये हरतालिका तीज बहुत ही शुभ मुहूर्त में है, क्योंकि पूरे समय हमें तृतीया की तिथि प्राप्त हो रही है। अब जानते हैं कि हमें पूजा किस समय करनी चाहिए। देखिए, हरतालिका तीज में जो पूजा का विशेष मुहूर्त होता है प्रदोष काल का होता है, जिस समय में विशेष रूप से माँ पार्वती की, भगवान भोलेनाथ की पूजा अर्चना की जाती है और प्रार्थना की जाती है। लेकिन एक पूजा सुबह के समय भी होती है। सुबह की पूजा बहुत छोटी पूजा होती है। एक तरह से आप जो नित्य की पूजा करते हैं, जैसे प्रतिदिन जो हम पूजा करते हैं उस तरह से नित्य पूजा करेंगे और इसके साथ ही सुबह के समय हम व्रत का संकल्प लेते हैं। तो शिव पार्वती की पूजा करने के बाद हम माता पार्वती से प्रार्थना करते हैं कि हम व्रत कर रहे हैं और हे माँ पार्वती, हमें शक्ति देना कि हम इस व्रत का पूरी तरह से पालन कर पाएं, ये व्रत हम निर्विघ्न पूर्ण कर पाएं। इस प्रकार से कामना करते हुए माता पार्वती से, भगवान भोलेनाथ से, और हम इस व्रत को करना प्रारंभ करते हैं। तो इसके लिए सुबह हम पूजा करते हैं और माँ पार्वती से प्रार्थना करते हैं कि हमारा व्रत पूर्ण करने में हमारी मदद करें। देखिए, ये व्रत बहुत कठिन होता है और बिना भगवान की कृपा के हम इस व्रत को पूर्ण नहीं कर सकते हैं। इसलिए प्रातःकाल ही हम माँ पार्वती से प्रार्थना करते हैं कि हमारा व्रत संपूर्ण करने में हमारी मदद करें। तो इस तरह से सुबह आप व्रत स्नान इत्यादि करने के बाद और आप व्रत का संकल्प ले लीजिए, शुभ मुहूर्त में आपको बता दूंगी। और इसके साथ ही फिर उसके बाद पूरे दिन व्रत रहकर शाम के समय फिर से शुभ मुहूर्त में पूजा की जाती है। तो दोनों शुभ मुहूर्त में आपको बताने वाली हूँ। सुबह का शुभ मुहूर्त नोट कर लीजिए आप। सुबह छह बजकर तीन मिनट से लेकर रात सुबह आठ बजकर तैंतीस मिनट तक हरतालिका तीज की पूजा का शुभ मुहूर्त है। सुबह का 9 सितंबर को सुबह छह बजकर तीन मिनट से लेकर आठ बजकर तैंतीस मिनट तक। तो पूजा के लिए जो कुल अवधि आपको प्राप्त हो रही है सुबह के समय दो घंटे तीस मिनट की। इस समय में आपको पूजा करनी है सुबह की और इसी समय आपको व्रत का संकल्प ले लेना है कि आज आपका व्रत है। अब जानते हैं कि शाम को जो आपको विशेष पूजा करनी है तो प्रदोष काल पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। शाम की पूजा का शुभ मुहूर्त है शाम को छह बजकर तैंतीस मिनट से लेकर और रात्रि आठ बजकर इक्यावन मिनट तक। ये रात्रि पूजा यानी कि प्रदोष काल पूजा का शुभ मुहूर्त है, जिस समय में आपको विशेष पूजा करनी है। अब जानते हैं कि पूजा की विधि क्या होती है। देखिए, पूजा की विधि मैं बहुत विस्तृत तौर पर नहीं बताऊंगी, आगे वीडियो में आपको दूंगी विस्तृत तौर पर, अगर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे तो। बहुत छोटी पूजा की विधि मैं आपको बता रही हूँ, विशेष जो चीजें हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। हरतालिका तीज में भगवान गणेश की पूजा होती है, भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा की जाती है और इसमें मिट्टी की मूर्तियों की पूजा की जाती है। मिट्टी की प्रतिमा ली जाती है या फिर स्वयं से लोग बनाते हैं अपने घर में और इस प्रतिमा की ही पूजा की जाती है। एक चौकी पर आप इसको स्थापित करें, लाल या पीला कपड़ा बिछाकर, और इन तीनों मूर्तियों को स्थापित करके विधिवत इनकी पूजा अर्चना की जाती है। तो सर्वप्रथम गणेश जी की पूजा की जाती है और उसके बाद माता पार्वती और शिव जी की पूजा हम विधि विधान से करते हैं। माँ पार्वती को इसमें हम श्रृंगार की सामग्री अर्पित करते हैं। भगवान भोलेनाथ को धूप, दीप, पुष्प, बेलपत्र और जो शमी पत्र होता है, धतूरा, भांग या सफ़ेद पुष्प, ये सभी चीज़ें जो भगवान भोलेनाथ को प्रिय हैं उन्हें अर्पित की जाती हैं।
इस तरह से हम पूजा करते हैं। माँ पार्वती को आज सिंदूर अर्पित किया जाता है। पांच बार या सात बार माँ की मांग में सिंदूर भरना चाहिए और उसके बाद अपनी मांग में भी सिंदूर जरूर भरना चाहिए। माँ को भरने के बाद, जैसे पार्वती माता को जब आप सिंदूर अर्पित करते हैं, उसके बाद उसी हाथ से, उसी उंगली से अपनी मांग में भी आपको सिंदूर लगाना चाहिए। अपनी मांग में भी आप दो बार, तीन बार या पांच बार सिंदूर भर सकते हैं। ये एक तरीके से हम माँ से आशीर्वाद प्राप्त करते हैं कि हे माँ, हमारा सौभाग्य अखंड रहे, हमारे पति की आयु लंबी हो। इस प्रकार से कामना करते हुए हम माँ को अर्पित करने के बाद सिंदूर अपनी मांग में भी भरते हैं। तो विधि विधान से पूजा अर्पित की जाती है आज के दिन। माँ को सुहाग की सामग्री आज जरूर अर्पित करनी चाहिए। आज हम सबकी पूजा करने के बाद हरतालिका तीज व्रत की कथा सुनते हैं या पढ़ते हैं या ब्राह्मण द्वारा भी ये कथा सुनी जाती है। कई बार महिलाएं, जैसे परिवार की सभी महिलाएं एकत्रित होकर या जो भी आसपास के लोग होते हैं, जो महिलाएं होती हैं, एक साथ एकत्रित होकर इस कथा को पढ़ते हैं, सुनते हैं। माँ पार्वती की और शिव जी की विधि विधान से पूजा की जाती है, मंगल आरती गाई जाती है, मंगल गीत गाए जाते हैं। आज रात्रि जागरण का विधान होता है, तो बहुत से जगह पर लोग रात्रि में जागरण करते हैं। जहाँ पर कई सारी महिलाएं एक साथ होती हैं वही रात्रि में जागरण कर पाते हैं। अगर आप अकेले घर में हैं तो पूरी रात्रि तो जागरण नहीं कर पाते हैं। जितना समय भी आपसे संभव हो माँ की पूजा आराधना कीजिए, प्रार्थना कीजिए। उसके बाद गणेश जी की आरती करें, भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की कपूर से आरती करें। पूजा आपकी पूर्ण हो जाती है। ये व्रत पूरे 24 घंटे का है, तो आप निर्जल ही इस व्रत में रहते हैं। अब जानते हैं कि सरगी हमें किस समय खानी चाहिए। देखिए, सब जगह सरगी नहीं खाई जाती है, बहुत जगह पर सरगी बिल्कुल नहीं खाई जाती है, सिर्फ पानी पी लेते हैं, मतलब जल पी लेते हैं ताकि दिन में प्यास ना लगे। लेकिन कई जगह पर सरगी खाने का विधान है, जैसे कि सुबह के समय कुछ मीठा खाते हैं, जल पीते हैं, फल इत्यादि खाते हैं। तो उसके लिए आपको सुबह जल्दी उठना चाहिए। जल्दी मतलब आप ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाएं, साढ़े तीन से चार बजे जो सुबह जो ब्रह्म मुहूर्त का समय होता है, साढ़े तीन से चार बजे के बीच में आपको उठ जाना चाहिए, क्योंकि पाँच बजे से पहले आपकी सरगी पूर्ण हो जानी चाहिए। सरगी सूर्योदय के बाद नहीं होती है और सूर्योदय से बहुत पहले पूर्ण हो जाती है। जैसे सूर्योदय छः बजे के आसपास हो रहा है अभी आजकल, तो आप सूर्योदय से एक घंटे पहले तक यानी पाँच बजे तक अपनी सरगी जो है वो पूर्ण कर लीजिए। तो इसके लिए आपको साढ़े तीन से चार बजे के बीच में उठ जाना है, क्योंकि स्नान इत्यादि भी करना होता है, उसके बाद ही हमें सरगी लेनी होती है। अब जानते हैं कि क्या हम पानी पी सकते हैं, क्योंकि कई लोग ऐसा पूछते हैं कि क्या आज के व्रत में बिल्कुल भी पानी नहीं पिया जाता, और अगर पी सकते हैं तो किस समय पिए, मान लें ना रहा जाए तो किस समय हमें पीना चाहिए। देखिए, वैसे तो इस व्रत में यानी कि हरतालिका तीज के व्रत में 24 घंटे तक निर्जल रहने का विधान है, मतलब सूर्योदय से लेकर अगले दिन सूर्योदय तक। लेकिन अगर आप नहीं रह पाते हैं, मान लीजिए आप बीमार हो, अस्वस्थ हैं या फिर किसी भी कारणवश आप जल के बिना नहीं रह पाते हैं, तो आप ऐसे में कहा जाता है कि जैसे 9 सितंबर की रात्रि में, अर्धरात्रि में 12 बजे के बाद आप जल ग्रहण कर सकते हैं।
जल इस समय में आप ले सकते हैं, कुछ भी मीठा लेकर आप जल ले सकते हैं या सिर्फ आप जल भी पी सकते हैं, क्योंकि पानी बहुत ज़रूरी है। और अगर आप पानी के बिना अगले दिन तक नहीं रह पाते हैं तब उसी अवस्था में हमें 12 बजे रात्रि में पानी पीना चाहिए। या फिर कई जगह पर ऐसा प्रचलन भी होता है कि लोग रात्रि में 12 बजे के बाद पानी पी लेते हैं। तो अगर आपके परिवार की ऐसी परंपरा है तो, तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिन लोगों के यहाँ ऐसी परंपरा नहीं है वो भी अगर नहीं रह पाते हैं तो 12 बजे के बाद पानी पी सकते हैं, किसी प्रकार का कोई संशय नहीं है। सबसे पहले स्वास्थ्य है, उसके बाद ही हम परमात्मा की पूजा कर पाते हैं। अगला जो प्रश्न है कि पारण किस समय करना चाहिए। हरतालिका तीज के व्रत में सूर्योदय अगले दिन जैसे कि 9 सितंबर को हम व्रत रखेंगे और 10 सितंबर को सूर्योदय के बाद हम स्नान, सूर्योदय से पहले ही उठ जाते हैं, फिर स्नान इत्यादि करने के बाद और फिर साफ शुद्ध वस्त्र धारण करके भगवान की पूजा आराधना कीजिए फिर से। और उसके बाद से जैसे आपको कुछ दान करनी है सामग्री, तो दान की सामग्री भी निकाली जाती है। जैसे कि माँ पार्वती को जो सुहाग की सामग्री चढ़ाई जाती है उसमें से हम कुछ सुहाग की सामग्री अपने लिए रखते हैं, कुछ दान भी करते हैं ब्राह्मण को, और भी जो वस्तुएं होती हैं दान की वो सभी सामग्री निकालकर उसके बाद आप शुद्ध सात्विक भोजन बनाकर फिर भोजन ग्रहण करते हैं। मतलब सूर्योदय के बाद ही इसमें भोजन ग्रहण किया जाता है। तो सूर्योदय के बाद जैसे छः बजकर चार मिनट पर 10 सितंबर को सूर्योदय टाइम है, तो उसके बाद आप भोजन ग्रहण कर सकते हैं, यानी पारण कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ हरतालिका तीज व्रत से जुड़ी हुई ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपके लिए अवश्य उपयोगी सिद्ध होगी। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस तरह की सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।